दोस्तों मेथी दाना हम सभी के किचन में आसानी से अवेलिबल होता है और ज्यादा तर इसका यूज हम इंडियन कोकिंग में करते हैं लेकिन ये खाने के टेस्ट को इंप्रूव करने के साथ-साथ हेल्थ और ब्यूटे डिलिटेग प्रॉब्लम्स को भी क्योर करने में मेगनेशियम, कैर्शियम और कार्बोहाइट्रिस जैसे गुल होते हैं जो कि ज्यालत और हेल्थ प्रॉब्लम्स को जड़ से खतम करता है तो चलिए चानते हैं इससे होने वाले फायदे आप रात में एक चमच मेथी दाना को एक ग्लास पानी में डाल कर छोड़ दे और सु इससे हानी का रख LDR कोलेस्ट्रोल भी कम होता है हाई कोलेस्ट्रोल वाले अगर इससे साबुत ही पानी के साथ फांक सकते हैं या चाहे तो चूरन बनाकर बूरा चेनी मिलाकर फांक के ले सकते हैं जोडों के दर्द गठिया या अर्थराइटिस ट्रसी बिमारियों को भी म इस दिनों में ठीक कर सकती है आप मेथी, सोट और हल्दी को बराबर क्वांटरी में लेकर पाउडर बना ले और रोजाना सुभा शाम खाना खाने के बाद एक चमच गरम पानी के साथ ले इसके अलावा सर्दियों में मेथी के लड़ू भी बनाकर खा सकते हैं मेथी में प मेले की खराश, जुखाम या कफ आदी में आराम मिलता है मेथी दानों को बारिक पीस कर उसमें थोड़ा सेंधा नमक और काली मिच का पाउडर मिलाकर एक चूरन तयार कर ले और सुभा शाम आधा चमच इस चूरन को फाके मेथी वायो नाशक, पित्त नाशक और साथ ही इस से इमिनोटी भी पड़ती है, इसलिए ये बच्च्चों से लेकर बढ़ो के लिए काफी अच्छा है, 50 ग्राम पिसी हुई मेथी दाना या फिर 50 ग्राम मेथी के पत्ते, 100 ml तेल की तेल में नाल कर करीब 4 दिन तक रखे और फिर तेल को छान ले, इस तेल को वाल कमेंट और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफेकेशन बेल को भी और करतें जिसे आने वाला एक भी वीडियो आप मिसना करें